नमस्कार स्टूडेंट, कितना अच्छा लगता है जहाँ पर पढ़ाई का माहौल भी हो और अगल बगल चिड़िया भी चहचहा रही हो। कितना सुंदर नज़ारा, कितना सुंदर माहौल दृश्य होता है। तो शायद आपके कानों तक ये आवाज़ पहुँच रही होगी। अब ये मत कहना सर जी का घर बसवारी में है <laughs> ऐसा मत सोचना। देखो, निम्नलिखित को ज्ञात कीजिए। इसमें क्या ज्ञात करना है भैया? इस आव्यूह का इस आव्यूह के साथ गुणा करना है। आज मैं आपको गारंटी के साथ समझा के मानूंगा। आज मैं इंडिया का युद्ध पाकिस्तान के साथ करा के मानूंगा। अब सोच रहे हो इंडिया और पाकिस्तान कैसे होगा इस सवाल में? होगा एकदम आसान से आसान तरीके से आपको समझाने के लिए मैं इसी चीज़ का सहारा लूँगा। भाई इंडियन आर्मी को पाकिस्तानी आर्मी से लड़ा दो, मार करा दो, थूर थार के स्विच ठीक करा दो। ये मान लीजिए इसका गुणा है, इसमें करना है, ठीक है। तो ये वाला है तुम्हारा, समझ लो इंडियन आर्मी आईएनडी वाला, और ये वाला तुम्हारा पाकिस्तान की आर्मी है। तो यहाँ पर रूल क्या है गुणा करने का? रूल ये है कि इंडियन आर्मी की ये वाली सेना जिसके ऊपर मैं लाइन खींच देता हूँ, एक माइनस दो तीन, इस सेना में यहाँ पर दो टीम है, एक टीम ये वाली लाइन है, दूसरी टीम ये वाली लाइन है। पहली टीम कहती है कि मैं जब युद्ध करूँगी पाकिस्तान वालों से तो दोनों टीम इसके अंदर जितनी टीमें रहेंगी सबको धो धा के किनारे कर दूंगी, ठीक है। मतलब इंडियन फौज की जो पहली सेना है, पहली लाइन की जो सेना है, पहली लाइन की सेना का कहना है हम लोग पाकिस्तान की जितनी भी सेनाएं होंगी सारी सेनाओं को धोएंगे, लेकिन उस स्टाइल में नहीं, हम लोग की सेना ऐसे रहेगी तो हम पाकिस्तानी सेना को इस स्टाइल में धोएंगे, इस स्टाइल में। समझ रहे हो बात को? इस स्टाइल में धोने का मतलब इंडियन का इस तरह से लाइन, पाकिस्तानी का लाइन इस तरह से बनाया जाएगा, धोया जाएगा। एक सेना यहाँ, एक सेना यहाँ, एक सेना इसके नोक पर, और ये पाकिस्तान वाला यहाँ, यहाँ और एक नोक पर रहेगा। देखिए ध्यान से, ये है, ये है, ये है, ये वाला स्थान कौन कौन लिया? एक माइनस दो और तीन ले लिया। और ये वाला स्थान पाकिस्तान का कौन लिया? तीनों, ये लिया दो चार दो। बात को समझ रहे हो ना? बस इतना समझो। अब होगा क्या, होगा क्या? ये सेना इंडिया वाली सेना कहती है हम अकेले इन दोनों सेनाओं को तूरेंगे, तोड़ेंगे, ठीक है। तो जो पूंछ पर है वो पूंछ वाले को, जो बीच में है वो बीच वाले को तोड़ेगा, जो इस तीर के नोक पर है ये कहता हम इसके नोक वाले को तोड़ेंगे। यहाँ बगल में भी अगर मैं तीर लगा दूं, आप लोग कॉपी में तीर मत लगाना, मैं आपको समझाने के लिए तीर लगा रहा हूँ, ठीक है। तो देखो इस तीर के पूंछ पर कौन है? वन। इस तीर के पूंछ पर कौन है? टू। तो वन का गुणा टू में कर दो, वन का गुणा टू में करेंगे तो टू आएगा। अब इस तीर के बीचों बीच कौन है? माइनस दो। इस तीर के बीचों बीच कौन है? चार। तो दो चौक आठ माइनस आठ हो गया। अब इस तीर के नोक पर कौन है? तीन। इस तीर के नोक पर कौन है? दो। तो तीन गुणे दो, तीन दूना छः हो गया, ठीक है। और ये वाली सेना कहती ना ना ना, हम एक ही सेना को नहीं धोएंगे, हम दोनों सेना धोएंगे, इसको भी धोएगी।
इंडियन आर्मी की जो सेना है ज़्यादा ताकतवर है, इनकी दोनों सेनाओं से ये सेना मुकाबला करेगी, धो धा के चली आएगी, ठीक है। तो यहाँ पर भी रूल है, पूंछ पर कौन, एक, इसके पूंछ पर तीन, तो एक का गुणा तीन से करेंगे तो तीन आएगा, बीच में माइनस दो है, इसके बीच में पाँच है, तो दो पाँच दस माइनस दस, ठीक है। नोक पर तीन है, इसके नोक पर एक है, तो तीन करने तीन, ठीक है। अब हम बंद कर लेंगे आव्यूह को। अब नीचे वाली, अब कहती है नीचे वाली जो सेना है इंडिया की, कहती है अब तुम लोग रहने दो, अब हम लोग जाएंगे इन दोनों को धो करके आएंगे, इन दोनों को बढ़िया से थूर के आएंगे, ठीक है। तो ये सेना अब जा रही है, तो इस यहाँ भी यही रूल चलेगा, पूंछ वाला पूंछ को मारेगा, बीच वाला बीच को मारेगा और तीर के नोक वाला नोक को मारेगा। पूंछ पे माइनस चार है, इसके पूंछ पर दो है, तो चार दूनी आठ माइनस आठ हो गया, ठीक है। बीच में दो है, इसके बीच में चार है, तो दो चौका आठ हो गया, ठीक है बेटा। और इसके नोक पे पाँच है, इसके नोक पे दो है, तो पाँच दूना दस हो गया। अब ये सेना कहती है हम एक ही सेना को नहीं धोएंगे, हम इनके अंदर जितनी सेनाएं रहेंगी पाकिस्तान के अंदर सबको धोएंगे, अगर एक सेना और रहती तो उसको भी धो देती, ऐसा इन लोगों का काम है। तो चार पोंछ पर है और तीन पोंछ पर है, तो चार तीन बारह माइनस बारह, और दो का पाँच से बीच वाले का बीच वाले से दो पाँच दस, और पाँच का एक से पाँच एक पाँच, बस हो गया काम। हमारा काम लगभग लगभग हो गया। अब क्या करेंगे हम, अब हम केवल जोड़ देंगे, तो छः दो आठ में से आठ जाएगा जीरो, और तीन तीन छः में से दस जाएगा माइनस चार, ठीक है, प्लस आठ माइनस आठ कट गया, केवल बचा दस, ठीक है। और ध्यान दीजिएगा दस पाँच पंद्रह, पंद्रह में से बारह घट जाएगा तीन, तो ये हुआ हमारा आंसर। क्लियर, ये हुआ हमारा answer zero comma zero minus चार और दस तीन, यही होगा इसका आंसर, जीरो माइनस चार और दस तीन। क्लियर। अगर आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट्स करके बताइए कि आपको आव्यूह चैप्टर के अंदर किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए, ठीक है। तो वो टॉपिक का वीडियो मैं आपको दूंगा, या किस चैप्टर से वीडियो चाहिए वो चैप्टर का वीडियो मैं आपको दूंगा। बस आप ऐसे ही अपना लगाव मेरे साथ बनाए रहिए, मैं आपके हिसाब से, आपकी ज़रूरत के हिसाब से वीडियो उपलब्ध कराता रहूँगा। अगर आप मेरा स्पेशल क्लास ज्वाइन करना चाहते हो, मेरा स्पेशल क्लास ज्वाइन करना चाहते हो, इसी तरीके का मज़ेदार क्लास लेना चाहते हो, तो मेरे व्हाट्सअप नंबर पर संपर्क करो, फ़ोन करो सीधे पचहत्तर पच्चीस इक्यासी अस्सी अड़तीस। फर्स्ट मैथ सेकंड मैथ दोनों आपको कंप्लीट में पढ़ा दूंगा। पचहत्तर पच्चीस इक्यासी अस्सी अड़तीस पे आप संपर्क कीजिए, फ़ोन करके बात करिए मेरी टीम से और क्लास ज्वाइन कर लीजिए। आपको शुरू से आखिरी तक पूरा मैथ पढ़ा दूंगा यार, मैथ में बादशाह बन जाओगे। Thank you.